नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Badhan creations में। मेरा नाम अंजू है और आज का आइडिया भी आपके लिए बहुत ख़ास होने वाला है, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपके घर में पुरा पुराने कपड़े, वेस्ट कपड़े पड़े रहते हैं तो आज आप उनको यूज़ में लाके बच्चों के लिए कुछ ख़ास चीज़ बना सकते हैं। तो ये मेरे पास एक पीस पड़ा हुआ है, क्योंकि मैं स्टिचिंग करती हूँ तो उसमें से बहुत से पीसेस बच जाते हैं, तो आज मैं उसी से एक यूज़ का आइडिया बताने वाली हूँ जिससे आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं इस फैब्रिक को थोड़ा सीधा कर लूँगी यहाँ से। देखिए यहाँ से मैंने इसको सीधा कर लिया। उसके बाद मैं इसकी मेज़रमेंट आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस पीस को सीधा कट करने के बाद यहाँ वाली साइड से मैं आपको इसकी विड्थ बता दूँ तो विड्थ मेरे पास है साढ़े नौ इंच और जो इसकी लेंथ लूँगी मैं लूँगी बारह इंच। ये देखिए, लेंथ वाली साइड को मैं बारह इंच पे मार्किंग करके इसी पे कटिंग कर दूँगी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ से इसको कट कर दिया और ये एक रेक्टेंगल पीस बन गया है। उसके बाद मैं इसको ऐसे फोल्ड करूँगी। उसको फोल्ड करने के बाद आधा इंच, यहाँ से भी आधा इंच और इस वाली साइड से दो इंच पे मार्किंग करेंगे, इस वाली साइड से भी दो इंच पे मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए, मैंने मार्किंग कर ली। मार्किंग करने के बाद ऊपर वाली साइड पे भी हम दो दो इंच के निशान लगाएंगे, क्योंकि मुझे इस लाइन को सीधा करना है। तो ये देखिए, मैंने इस लाइन को सीधा कर लिया। अब इस लाइन को सीधा करने के बाद ऊपर वाली साइड से हम हल्का सा राउंड शेप देंगे और इसी शेप पे इसकी कटिंग कर देंगे। जो हमने ये मार्किंग की है उसी के ऊपर आप कटिंग कर दीजिएगा। अगर वीडियो पे आप यहाँ तक पहुँचे गए हैं तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। देखिए, कटिंग करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। ये देखिए, ये कुछ ऐसा दिखेगा जैसा आप देख पा रहे होंगे। अब इसके बाद हम इसकी साइड्स बनाएंगे। तो साइड्स बनाने के लिए हमने क्या करना है, इस वाले जो कट है इसको हम ऊपर की तरफ को ऐसे रख के इसके ऊपर मार्किंग कर लेंगे और यहाँ से भी हम इसकी मार्किंग कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसकी मार्किंग कर ली है। मार्किंग करने के बाद हम इसको मेज़र करेंगे। तो ये देखिए, मेज़र करने के बाद ये मेरे पास आ रहा है साढ़े नौ इंच, नौ से साढ़े नौ आ रहा है। तो जब भी आपने इसमें ज़िप अटैच करनी है, अब हमें इसके लिए एक ज़िप भी चाहिए होगी। तो जितनी हमने मेज़रमेंट की है, जैसे ये नाइन पॉइंट फाइव है तो आप पॉइंट फाइव आधा इंच एक्स्ट्रा या एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो ये देखिए, ये कटा हुआ पीस है और ये मैंने एक ज़िप ले ली है। देखिए, आपके सामने मेज़र करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, यहाँ तक हमारा साढ़े नौ इंच हुआ था, साढ़े नौ से दस इंच के बीच में। तो ये देखिए, मैंने ग्यारह इंच की ज़िप ले ली है। अब सबसे पहले हम इसको फोल्ड करके इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ से सेंटर मार्क कर लिया और यहाँ से भी सेंटर मार्क कर लिया। ये इसकी उल्टी साइड थी तो ये सीधी साइड पे भी मैं यही मार्किंग लगा रही हूँ। उसके बाद हम ज़िप का एक सिरा, ज़िप को उल्टा करके रखेंगे। ये देखिए, ज़िप को उल्टा रखेंगे और यहाँ से एक सिरे से स्टिचिंग करेंगे इसकी।
ये देखिए यहाँ से स्टिच कर दिया। ऐसे ही हम दूसरी साइड पे भी इसको स्टिच करेंगे, सेंटर से सेंटर को मिला के रखेंगे क्योंकि ज़िप का सेंटर ऑलरेडी है, क्योंकि दोनों जो ज़िप के सिरे हैं वो इसके साथ में हैं तो वो इसका सेंटर हो गया। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको थोड़ी सी शेप देते हुए कट वाली साइड के साथ जोड़ देंगे और एक्स्ट्रा धागों को कट कर देंगे। अब कट करने के बाद हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो फाइनल स्टिचिंग के लिए आपको जहाँ से कट लगा हुआ है, देखिए एक बार फिर दिखा रही हूँ, ये कट है। इस कट वाली साइड से जैसे हमने मार्किंग की थी उसी तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो स्टिचिंग करने के लिए जहाँ से आप स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे वहाँ से सिक्योर ज़रूर करिएगा सिलाई को। और ऐसे ही हम धीरे धीरे पूरी जो हमारी ज़िप है, ज़िप के साथ कपड़े को अटैच कर देंगे। तो जब तक मैं इसको अटैच कर रही हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको मेरी कोई वीडियो अच्छी लगे। और कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। ऐसे ही रीयूज़ आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो ये देखिए ज़िप के एक सिरे से दूसरे सिरे तक हमने इसको स्टिच कर दिया है। और ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा धागों को यहाँ से कट कर दूँगी। और यहाँ से कट करने के बाद ये देखिए दूसरे वाले सिरे को भी हम ऐसे ही स्टिच करेंगे। यहाँ से हम पकड़ेंगे, ये देखिए ये हम उल्टी वाली साइड से स्टिच कर रहे हैं, इसको बाद में हम टर्न करेंगे। तो ये देखिए ऐसे ही स्टिच करते हुए हम इसको एंड तक स्टिच कर लेंगे, यहाँ तक जहाँ तक हमने इसकी कटिंग की हुई है यहाँ तक स्टिच कर लेते हैं। गाइस मैं अपने चैनल पे जो हमारे पास सूट से बची हुई कतरनें होती हैं, पुराने सूट होते हैं, पुराने कपड़े होते हैं, उनसे आइडियाज़ मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं। डोरमैट्स के आइडियाज़ मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं, बैग्स के आइडियाज़ मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं, बेडशीट बनाई हुई है मैंने, पिलो कवर बनाए हुए हैं, कुशन कवर बनाए हुए हैं। कटिंग, स्टिचिंग, निटिंग, क्राफ्टिंग सारी वीडियोज़ आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं। अगर कोई भी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वो वीडियो आपको कैसी लगी और वो आइडिया कैसा लगा। ये देखिए मैंने इसको स्टिच कर लिया है और मैंने सीधी तरफ को इसको टर्न कर लिया है। अब सीधी तरफ को टर्न करने के बाद आ, मैंने आपको पहले भी पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है कि हम जब भी किसी ज़िप को अटैच करते हैं तो हमें उसे प्रेस स्टिच ज़रूर करना होता है, जिससे कपड़ा हमारी ज़िप के साथ फिक्स हो जाता है। और जब भी हम ज़िप को ओपन या क्लोज़ करते हैं तो उसमें धागे या कपड़ा फंस नहीं फंसता है। तो ऐसे ही मैं इसको प्रेस स्टिच कर लूँगी दोनों साइड से। ये देखिए, ये देखिए मैंने इसको प्रेस स्टिच कर लिया है। और प्रेस स्टिच करने के बाद जो एक्स्ट्रा धागे हैं उसको मैं यहाँ से कट कर रही हूँ। इसकी फिनिशिंग हमें ज़रूर करनी है। प्रेस स्टिच करने से इसकी फिनिशिंग भी हो जाती है और जो ज़िप है वो अच्छी तरह से फिक्स हो जाती है कपड़े के साथ। तो ये देखिए ये मैंने इसको टर्न कर दिया है और ये कितना ब्यूटीफुल सा पाउच बन के तैयार हो गया है, जिसमें हमने कोई लाइनिंग यूज़ नहीं की है, कोई फॉर्म शीट यूज़ नहीं की है। तो बिना लाइनिंग और बिना फॉर्म शीट से भी हम यूज़फुल चीज़ों को बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना यूज़फुल बना है। अब इसके यूज़ करने की बात कर लेते हैं। तो पहला यूज़ है बच्चों के लिए। बच्चे स्टेशनरी वगैरह अपने इस पाउच में रख सकते हैं। तो ऐसे ही अपने पेन, पेंसिल हो गए, इरेज़र हो गया, कोई भी आप यूज़फुल स्टेशनरी का जो भी सामान आप स्कूल में, कॉलेजेस में यूज़ करते हैं, आप उस, उसके लिए इस पाउच के यूज़ कर सकते हैं। तो ये बच्चों के लिए हुआ ना एक ख़ास वीडियो। तो इससे बच्चों, बच्चे भी खुश हो जाएंगे और ऐसे ही आप कलरफुल से पाउच बना के उनको दे सकते हैं। सेकंड यूज़ है हम अपने लिए यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम मेकअप ऑर्गेनाइज़र या मेकअप पाउच बोल सकते हैं इसको, जिसमें हम छोटी मोटी मेकअप का जो भी सामान है इस पाउच में यूज़ करके हम इसे कहीं पे भी इजीली कैरी कर सकते हैं। इसे ले जाना भी बहुत इजी है। तो ऐसे ही छोटे छोटे हैक्स करके हम सिलाई से बची हुई कतरनों को यूज़ में ला सकते हैं और अपने बच्चों के लिए यूज़फुल या अपने लिए यूज़फुल चीज़ें बना सकते हैं, जिनको बनाना बहुत ही इजी है। तो ये देखिए इसकी फ़ाइनल लुक, ये देखिए, और कितने कम टाइम में मैंने कितने छोटे से कपड़े से इसे बना लिया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस ज़िप को भी मैंने पुराने बैग से ही उठा निकाला है। तो ऐसे ही अगर हमारी कुछ चीज़ें ख़राब हो जाएं तो हम उनको यूज़ में ला सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलते हैं नए आइडिया के साथ। Thank you.